नमस्ते, आज हम बनाएंगे veg Manchurian. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें 2 कटोरी बारीक कटी हुई पत्ता गोभी लेना है, 1 कटोरी बारीक कटा हुआ गाजर लेना है, 1 कटोरी बारीक कटा हुआ या किसा हुआ शिमला मिर्च लेना है, 1 कटोरी बारीक कटा हुआ हरा लहसुन। इसके साथ ही इसमें आधी कटोरी बारीक कटा हुआ सफ़ेद लहसुन डालेंगे, 1 कटोरी बारीक कटी हुई प्याज, आधी कटोरी किसा हुआ अदरक, 8-10 हरी मिर्च बारीक कटी हुई। तो अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी सब्जियाँ अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम थोड़ी सी सब्ज़ी एक कटोरी में अलग से निकाल के रख लेंगे, जो कि हम manchurian की ग्रेवी में इस्तेमाल करेंगे। साइड में रख लेते हैं। और अब जो बची हुई सब्जियां हैं इनकी हम manchurian बना लेंगे। तो सबसे पहले इसमें मैदा ऐड करेंगे हम, और अगर बाद में और ज़रूरत पड़ेगी तो और इसमें हम ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही इसमें हम आधी कटोरी सूजी ऐड करेंगे। आप इसकी जगह पे कॉर्नफ्लावर या चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इससे अच्छा कलर आएगा और टेस्ट भी। 1 चम्मच नमक। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। तो पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है इसमें। तो अब इसमें हम बाइंड करके देखेंगे। तो अब इसमें बाइंडिंग नहीं आ रही है, तो इसके बाद हम इसमें 1 आध 2 चम्मच और मैदा ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने 3 चम्मच मैदा इसमें ऐड कर दिया है, ताकि अच्छे से हमारे manchurian बन जाएं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर से। और अब हम फिर से बना के देखेंगे बॉल। तो यहाँ पर हमारी बाइंडिंग होने लगी है। और अब हमने हाथों को साफ़ करके और थोड़ा सा पानी हाथ में लगा के इस तरीके से बॉल बना लेना है। आप अपने हिसाब से छोटे बड़े जैसे भी बनाना चाहें। तो यहाँ पर मैंने बना के रख लिए हैं। अब इनको लो टू मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है, अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो यहाँ पर हमारे manchurian अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ manchurian बना के रेडी कर लिए हैं। और अब इसकी हम ग्रेवी बना लेते हैं। तो एक कढ़ाई में फिर से हमें तेल गरम करना है और जो हमने सब्जी बचा के रखी थी वो इसमें हमें थोड़ा सा फ्राई करना है, एक आध मिनट तक, हल्का सा सॉफ्ट होने तक। तो हल्का सा कच्चापन रहना चाहिए सब्जी में, एकदम सॉफ्ट नहीं करना है। और गैस की फ्लेम को लो करके इसके लिए घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चावल का आटा लिया है 1.5 चम्मच। आप इसकी जगह पे कॉर्नफ्लावर भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका पतला सा घोल तैयार करना है हमें।
तो यहाँ पर हमारा पतला सा घोल तैयार हो चुका है। अब इसको हम सब्जी में ऐड कर देंगे जो हमारी सब्जी फ्राई हो रही है। तो ऐसा करने से क्या होगा कि जो हमारी ग्रेवी है manchurian की वो थोड़ी गाढ़ी बनेगी। इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसके बाद हम इसमें 3 चम्मच सोया सॉस ऐड करेंगे। इससे manchurian में कलर भी अच्छा आता है और टेस्ट भी। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें टोमेटो केचप डाल देते हैं 3 बड़े चम्मच। फिर से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम 1 चम्मच नमक डाल देते हैं। तो नमक हमें थोड़ा ध्यान से डालना क्योंकि हमने manchurian में भी नमक डाला है। और इसके बाद हम इसमें 1 चम्मच मिर्ची डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर, और थोड़ा सा पानी डाल के इसको ग्रेवी को थोड़ा सा पतला कर लेंगे हम। और मीडियम फ्लेम पे ग्रेवी को कंटिन्यू चलाते हुए पकाना है। तो यहाँ पर हमारी ग्रेवी भी अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम manchurian ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई करके रखे थे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी में। तो ये लीजिए हमारे गर्मा गर्म veg Manchurian रेडी हो चुके हैं। तो हम निकाल लेते हैं प्लेट में और थोड़ा सा इसमें हम हरे लहसुन से गार्निशिंग कर देंगे। थोड़ा सा पत्ता गोभी डाल देते हैं। तो ये लीजिए हमारे restaurant style veg Manchurian ready हो चुके हैं, जो बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।